हेलो दोस्तों, इस वीडियो में हम लोग बात करेंगे Lucknow Super Giants versus Punjab Kings के बीच आईपीएल का जो अगला मुकाबला खेला जाएगा इसके बारे में। और दोस्तों दोनों टीम्स के स्टैट्स के ऊपर पूरी डिटेल एनालिसिस करेंगे और जानेंगे यहाँ से कौन से प्लेयर आप लोग के लिए बेस्ट ऑप्शन रहेंगे स्मॉल लीग और खास करके ग्रैंड लीग के लिए। तो दोस्तों इस मुकाबले में आप सभी को टीम बनाते समय बहुत ही ज़्यादा कंफ्यूजन हो रही है प्लेयर को सिलेक्ट करते समय, खास करके विकेट कीपिंग सेक्शन को लेकर और बॉलिंग सेक्शन को लेकर, क्योंकि दोनों टीम्स अपना पिछला मुकाबला हार करा रही है और इस मुकाबले में जीतने की पूरी कोशिश करेगी तो कांटे की टक्कर आपको देखने को मिलेगा। तो दोस्तों टीम कॉम्बिनेशन जानने से पहले चलिए बात कर लेते हैं एनालिसिस के ऊपर। दोस्तों ये जो मुकाबला है लखनऊ में खेला जाएगा, एकना क्रिकेट स्टेडियम, जो कि दोस्तों लखनऊ का होम ग्राउंड रहने वाला है। और इस ग्राउंड पर अभी तक आईपीएल के छः ही मुकाबले खेले गए हैं जो कि पिछले साल खेले गए थे, जिसमें से पहले बैटिंग करने वाली टीम चार मुकाबले जीती है और चेस करने वाली टीम मात्र दो मुकाबले। तो जो भी टीम टॉस जीतेगी दोस्तों पहले बैटिंग करने का ही निर्णय लेगी। एवरेज स्कोर की बात करें तो यहाँ पर एक सौ बावन का आसपास एवरेज स्कोर देखने को मिला है और हाईएस्ट स्कोर पिछले साल लखनऊ एक सौ तिरानवे रन बनाई थी और लोएस्ट स्कोर भी इन्हीं का है, एक सौ आठ रन पर इसी ग्राउंड पर ऑल आउट हो गए थे। और वहीं स्कोरिंग पैटर्न की बात करें दोस्तों तो डेढ़ सौ के नीचे यहाँ पर तीन बार स्कोर बना है, एक सौ पचास और एक सौ सत्तर के बीच में एक बार, एक सौ सत्तर और एक सौ नब्बे के बीच में एक बार और एक सौ नब्बे के ऊपर इस ग्राउंड पर मात्र एक ही बार स्कोर गया है। मतलब कि दोस्तों इस ग्राउंड पर बॉलर्स को काफ़ी मदद मिलती है। अब डायरेक्ट बात कर लेते हैं जो रिसेंट के तीन मुकाबले इस ग्राउंड पर खेले गए हैं। देख सकते हैं कि लगातार तीनों मुकाबले रिसेंट में पहले बैटिंग करने वाली टीम जीती है और पिछला मुकाबला दोस्तों यहाँ पर लखनऊ ही जीत कर आ रही है। तो यहाँ पर जो भी टीम पहले बैटिंग करेगी दोस्तों उनका जीतने का यहाँ पर बहुत ही हाई चांसेस रहेगा। और जो रिसेंट के तीन मुकाबले हुए हैं उसमें से फास्ट बॉलर को मिला है दोस्तों सत्रह विकेट और स्पिनर्स को मिला आठ विकेट। फर्स्ट इनिंग में देख सकते हैं फास्ट बॉलर को मिला आठ विकेट, स्पिनर्स को नौ विकेट और सेकेंड इनिंग में दोस्तों फास्ट बॉलर को मिला नौ विकेट और स्पिनर्स को भी नौ विकेट। मतलब कि दोस्तों साफ है कि यहाँ पर फास्ट बॉलर को जितनी मदद मिलती है उससे एक गुना ज़्यादा यहाँ पर स्पिनर्स को मदद मिलती है। तो दोनों टीम्स में आपको बेहतरीन स्पिन बॉलर देखने को मिलेंगे। तो कौन से स्पिन बॉलर को लेना है दोस्तों, कैसे कॉम्बिनेशन बनानी है वो आपको मैं आगे टीम बनाते समय समझाऊंगा। अब इसके बाद डायरेक्ट बात कर लेते हैं यहाँ पर हेड टू हेड रिकॉर्ड के ऊपर। तो दोनों टीम्स के बीच अभी तक मात्र तीन ही बार मुकाबला हुआ है दोस्तों, क्योंकि लखनऊ आप सभी को पता है कि नई टीम है, मात्र दो ही साल हुआ इनको आए और तीन मुकाबले में से दो मुकाबले लखनऊ जीती है और एक मुकाबला पंजाब। पिछले साल की बात करें तो दो मुकाबले हुए थे दोस्तों दोनों टीम्स के बीच, एक मुकाबले लखनऊ छप्पन रन से जीती थी और एक मुकाबला पंजाब दो विकेट से। रिसेंट फॉर्म की बात करें तो दोस्तों यहाँ पर देख सकते हैं आप सभी लोग, लखनऊ दोस्तों पिछला मुकाबला तो हार कर आ ही रही है और रिसेंट के पांच मुकाबले में मात्र दो ही मुकाबला जीती है। और वहीं पंजाब की बात करें तो ये भी दोस्तों पिछला मुकाबला हार कर आ रहे हैं और उससे पहले दोस्तों ये एक मुकाबला जीत भी चुके हैं। तो दोस्तों इनका कॉन्फिडेंस तो थोड़ा हाई होगा ही, लेकिन परफॉर्मेंस दोस्तों एक से एक जैसा ही है। तो इस मुकाबले में दोस्तों कांटे की टक्कर आपको देखने को मिलेगी। अब दोस्तों प्लेइंग इलेवन जानने से पहले यहाँ पर बात कर लेते हैं, जो लोग भी पहली बार आए हैं चैनल पर, टेलीग्राम पर जल्द से जल्द जाकर ज्वाइन कर लीजिए, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिलेगी।
यहाँ पर आपको टॉस के बाद बिल्कुल फ्री में टीम मिलेगी दोस्तों, स्मॉल लीग के साथ साथ ग्रैंड लीग की भी, और जो भी क्रिकेट से रिलेटेड न्यूज़ आएगी वो आपको सबसे पहले यहाँ पर मिलेगी। तो बहुत सारे लोग जुड़ चुके हैं, तो मौका का फायदा उठाइए, जल्द से जल्द जाकर ज्वाइन कर लीजिए। और मैं आप लोग ज़्यादा कुछ नहीं मांगता, बस दोस्तों वीडियो को लाइक कर दीजिए, मेरे लिए इतना ही काफ़ी है। अब बात कर लेते हैं यहाँ पर क्या रहेगी किंग्स इलेवन पंजाब की प्लेइंग इलेवन। तो दोस्तों इधर से आपको सॉरी दोस्तों Lucknow Super Giants की प्लेइंग इलेवन, तो इधर से आपको केएल राहुल के साथ ओपनिंग करते हुए क्विंटन डिकॉक दिखेंगे। फिर तीसरे नंबर पर Devdutt Padikkal, Ayush Badoni, Marcus Stoinis, Nicholas Pooran, फिर कुणाल पांड्या, नवीन उल हक, मोहसिन खान और रवि बिश्नोई, यश ठाकुर और आपको इंपैक्ट प्लेयर के तौर पर पिछले मुकाबले में दीपक हुडा खेले थे तो अच्छा परफॉर्मेंस किए थे, तो इन्हीं को हो सके खिलाया जाएगा। स्टार्टिंग में नवीन उल हक और मोहसिन खान बॉलिंग कराते दिखेंगे और आखिरी ओवर में भी नवीन उल हक और मोहसिन खान ही। अब इसके बाद डायरेक्ट बात कर लेते हैं इन सारे प्लेयर्स के रिसेंट परफॉर्मेंस के ऊपर। तो सबसे पहले बैट्समैन पर नजर डालें तो दोस्तों पूरा मिडल ऑर्डर के बैट्समैन पिछले मुकाबले में फ्लॉप हो गया था लखनऊ का। क्विंटन डिकॉक मात्र चार रन बनाने पाए थे, देवदत्त पडिक्कल जीरो पर आउट हो गए थे, ट्रेंट बोल्ट इनको बोल्ड कर दिए थे, आयुष बदोनी भी एक ही रन बनाने पाए थे। और टॉप ऑर्डर से देखा जाए तो दोस्तों मात्र एक ही बैट्समैन अच्छा परफॉर्मेंस किए थे जिनका नाम केएल राहुल है, जो कि अंठावन रन बनाए थे। तो इस मुकाबले में आपको केएल राहुल को तो लेकर चलना ही है। बाकी दोस्तों क्विंटन डिकॉक की बात करें तो इनको आप लोग ले भी सकते हैं, नहीं भी, ये आपके ऊपर डिपेंड करता है, क्योंकि दोस्तों रिसेंट में भी इनका उतना खास परफॉर्मेंस नहीं दिखा है, मात्र एक मुकाबला छोड़ दिया जाए तो, जिसमें इन्होंने तिरासी रन की पारी खेली है। तो दोस्तों अगर लखनऊ की टीम टॉस जीतती है तो आप लोग क्विंटन डिकॉक को ले सकते हैं और ये दोस्तों इस मुकाबले के लिए कैप्टन वाइस कैप्टन के लिए इंपॉर्टेंट पिक रहेंगे। वहीं देवदत्त पडिक्कल की बात करें तो भले ही पिछले मुकाबले में जीरो पर आउट हो गए हों, लेकिन रिसेंट में उनसठ रन और यहाँ पर इकतीस रन, चौबीस रन, इक्यावन रन की पारी खेले हैं। तो इस मुकाबले में देवदत्त पडिक्कल इंपॉर्टेंट हो सकते हैं क्योंकि ये लखनऊ का होम ग्राउंड है, तो इनको दोस्तों सपोर्ट तो मिलेगा ही। और अभी तक जितने भी मुकाबले हुए हैं सारे होम ग्राउंड वाली टीम ही जीती है। आयुष बदोनी की बात करें तो ये डिफरेंशियल पिक रहेंगे, पिछले मुकाबले में फ्लॉप हो गए थे तो इनको आप लोग को ग्रैंड लीग में ही लेकर चलना है। रिसेंट परफॉर्मेंस अच्छा है। निकलस पूरन की बात करें तो और मार्कस स्टोनिस, तो निकलस पूरन को सभी लोग लेकर चल रहे हैं और लेना भी चाहिए, बहुत ही अच्छे फॉर्म में है। लेकिन दोस्तों पिछले मुकाबले में मिडल ऑर्डर पूरी तरीके से फ्लॉप रहा था, इसलिए निकलस पूरन को ज़्यादा मौका मिला था। अगर इस मुकाबले में मिडल ऑर्डर अच्छा परफॉर्मेंस करता है तो निकलस पूरन को उतना मौका नहीं मिलेगा। तो अगर आप लोग क्विंटन डिकॉक और देवदत्त पडिक्कल को अपनी टीम में रख रहे हैं तो निकलस पूरन को मत लीजिएगा, क्योंकि फिर आप लोग ये सोचकर ही टीम बना रहे हैं कि क्विंटन डिकॉक और देवदत्त पडिक्कल अच्छा परफॉर्मेंस करेंगे तो फिर निकलस पूरन को उतना मौका नहीं मिलेगा। मार्कस स्टोनिस इंपॉर्टेंट रहेंगे क्योंकि बैटिंग बॉलिंग दोनों करा रहे हैं, पिछले मुकाबले में तो फ्लॉप ही रहे थे, तीन ही रन बनाने पाए थे। और दीपक हुडा की बात करें तो बैटिंग ऑर्डर बहुत ज़्यादा नीचे है, पिछले मुकाबले में छब्बीस रन बनाए थे तो ग्रैंड लीग के लिए इंपॉर्टेंट रहेंगे। और कुणाल पांड्या भी स्मॉल लीग और ग्रैंड लीग के लिए, क्योंकि बैटिंग और बॉलिंग दोनों करेंगे। अब इसके बाद बात कर लेते हैं यहाँ पर बॉलिंग सेक्शन से। तो इधर से देखिएगा दोस्तों तो यहाँ पर आपको देखने को मिलेगा नवीन उल हक, जो कि दो विकेट लिए थे पिछले मुकाबले में, रवि बिश्नोई एक विकेट, मोहसिन खान एक विकेट। तो इस मुकाबले में सभी लोग फोकस कर रहे हैं दोस्तों यहाँ पर नवीन उल हक पर और यहाँ पर रवि बिश्नोई पर। तो इन दोनों पर फोकस भी करना चाहिए क्योंकि बहुत ही अच्छे फॉर्म में है। तो इन पर आपको इन दोनों को तो ले ही कर चलना है, तो ये दोनों आप लोग के लिए सेफ ऑप्शन रहेंगे स्मॉल लीग के लिए।
अब ग्रैंड लीग के हिसाब से देखा जाए तो ग्रैंड लीग में आप लोग यहाँ पर यश ठाकुर को ले सकते हैं। भले ही पिछले मुकाबले में यश ठाकुर को विकेट ना मिली हो, लेकिन रिसेंट में तीन विकेट, दो विकेट, दो विकेट लेकर आ रहे हैं। और मोहसिन खान भी रिसेंट में तीन विकेट, तीन विकेट, दो विकेट, दो विकेट लेकर आ रहे हैं। तो मोहसिन खान और यश ठाकुर इस मुकाबले के लिए ग्रैंड लीग के लिए इंपॉर्टेंट रहेंगे। बाकी दोस्तों नवीन उल हक, रवि बिश्नोई को तो सभी लोग लेकर चल रहे हैं और कुणाल पांड्या को दोस्तों पिछले मुकाबले में तो विकेट नहीं मिली, तो इनको आप लोग स्मॉल लीग और ग्रैंड लीग दोनों में टॉस के हिसाब से ले सकते हैं। मार्कस स्टोनिस की बात करें तो बैट बॉलिंग तो पिछले मुकाबले में कराए नहीं थे, लेकिन रिसेंट में बॉलिंग से बहुत ही अच्छे फॉर्म में है, तो बॉलिंग तो कराएंगे ही दोस्तों, ये तो आप सभी को पता ही जरूरत पड़ने पर। और बैटिंग से भी फ्लॉप ही है, लेकिन रिसेंट परफॉर्मेंस अच्छा है, तो इनको भी आप लोग लेकर चलिएगा। अब इसके बाद डायरेक्ट बात कर लेते हैं यहाँ पर पंजाब की क्या रहेगी इस मुकाबले में प्लेइंग इलेवन। तो इधर से आपको ओपनिंग करते हुए शिखर धवन के साथ जॉनी बेयरस्टो दिखेंगे और सेम ही प्लेइंग इलेवन रहेगी। इधर मैं आप सभी का ज़्यादा टाइम वेस्ट नहीं करूंगा, क्योंकि पंजाब पहला मुकाबला तो जीत कर आ रही है, भले ही पिछला मुकाबला ये हारी है, लेकिन अच्छे फॉर्म में है, इनके प्लेयर्स कुछ प्लेयर्स ही फ्लॉप चल रहे हैं। तो प्लेइंग इलेवन सेम रहेगी, यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं। अब इसके बाद डायरेक्ट बात कर लेते हैं दोस्तों यहाँ पर पंजाब के बैट्समैन के परफॉर्मेंस के ऊपर। तो सबसे पहले टॉप ऑर्डर के बैट्समैन की बात करें तो दोस्तों जॉनी बेयरस्टो पूरी तरीके से फ्लॉप चल रहे हैं, लगातार दो मुकाबले में फ्लॉप हुए हैं, पहले मुकाबले में नौ रन और पिछले मुकाबले में आठ रन बनाए हैं। और वहीं शिखर धवन अच्छे फॉर्म में है, पिछले मुकाबले में पैंतालीस रन की पारी खेले हैं। तो दोस्तों दोनों टीम्स के कप्तान अच्छे फॉर्म में हैं, केएल राहुल भी अच्छे फॉर्म में है और शिखर धवन भी अच्छे फॉर्म में है और दोनों ओपनिंग करते हैं, तो दोनों को तो आपको लेकर ही चलना है। बाकी दोनों टीम्स के जो ओपनर बैट्समैन हैं वो भी एक एक फ्लॉप चल रहे हैं, जैसे पंजाब की तरफ से जॉनी बेयरस्टो फ्लॉप चल रहे हैं और लखनऊ की तरफ से क्विंटन डिकॉक। तो दोस्तों जॉनी बेयरस्टो और क्विंटन डिकॉक को आप लोग एक टीम में कैप्टन वाइस कैप्टन कर सकते हैं, क्योंकि इस ग्राउंड पर दोनों को मदद जरूर मिलेगी। अब उसके बाद बात कर लेते हैं प्रभ सिमरन सिंह। तो प्रभ सिमरन सिंह इस मुकाबले में डिफरेंशियल पिक रहेंगे, बहुत ही कम लोगों ने इनको लिया है और लगातार दोनों मुकाबले में अच्छा परफॉर्मेंस किए हैं, छब्बीस रन और पच्चीस रन, तो इनको बहुत ही कम लोग लिए हैं, तो इनको आप लोग ले सकते हैं टॉस के बेसिस पर। फिर लैम लिविंगस्टोन की बात करें तो ये अच्छे फॉर्म में है, तो ये भी आप लोग के लिए स्मॉल लीग और ग्रैंड लीग दोनों के लिए इंपॉर्टेंट रहेंगे, क्योंकि पहले मुकाबले में अड़तीस रन की पारी खेले थे। उसके बाद सैम करन को तो लेकर ही चलना है, भले ही सैम करन पिछले मुकाबले में छठे मतलब पाँचवें नंबर पर आए थे बैटिंग करने, लेकिन उससे पहले ये फर्स्ट डाउन आए थे, तो ये भी इंपॉर्टेंट हो सकते हैं और रहेंगे भी, क्योंकि चार ओवर बॉलिंग कराएंगे, तो ये भी आप लोग को इनको भी अपनी टीम में रखना ही रखना है। बाकी जितेश शर्मा का बैटिंग ऑर्डर थोड़ा सा नीचे है और इनको बहुत ही जो ज़्यादा लोग लिए हुए हैं, तो इन पर आप उतना फोकस ना करें, क्योंकि पहले मुकाबले में फ्लॉप ही रहे थे, लेकिन फिर भी इनको साठ परसेंट लोग लिए हैं, तो इन पर आपको उतना फोकस नहीं करना है, क्योंकि रिसेंट परफॉर्मेंस भी इनका उतना बेहतरीन नहीं है। बाकी शशांक सिंह की बात करें तो केवल ग्रैंड लीग के लिए, क्योंकि बैटिंग ऑर्डर बहुत ही ज़्यादा नीचे है। अब इसके बाद बॉलिंग से बात करें तो पिछले मुकाबले में अर्शदीप सिंह को एज अ इम्पैक्ट प्लेयर के तौर पर खिलाया गया था और इनको विकेट नहीं मिली थी, और उससे पहले ये दो विकेट ले चुके हैं और रिसेंट में लगातार तीन मुकाबले में तीन विकेट लिए हैं, फिर भी इनको मात्र पच्चीस परसेंट लोग लिए हैं। तो इस मुकाबले में जैसे कि मैंने आपको बताया कि ग्रैंड लीग में विन करने के लिए ऐसे प्लेयर्स को आपको ज़्यादा लेना है जो कि बहुत ही कम लोगों ने लिया है। तो यहाँ पर जो पहला नाम निकल कर आ रहा है अर्शदीप सिंह का, बहुत ही अच्छे प्लेयर हैं, पंजाब के स्ट्राइक बॉलर हैं, तो इनको तो आपको लेना ही लेना है, भले ही बहुत ही कम लोग लिए हैं। बाकी कगिसो रबाडा और हरप्रीत बरार को आप लोग को लेना है क्योंकि ये सेफ ऑप्शन रहेंगे। दो मुकाबले में रिसेंट में तीन तीन विकेट लिए हैं और रिसेंट फॉर्म भी ठीक ही ठाक है। तो टॉप के जो तीन नाम लिख रखे हैं, तीन में से दोस्तों आपको दो को तो लेकर ही चलना है और स्पिन बॉलर पर भी आप लोग यहाँ पर फोकस कीजिएगा क्योंकि स्पिनर्स को भी मदद मिलती है। अब ग्रैंड लीग के हिसाब से देखा जाए तो हर्षल पटेल ग्रैंड लीग के लिए इंपॉर्टेंट रहेंगे क्योंकि रिसेंट में दो मुकाबले में ये भी तीन विकेट लिए हैं, लेकिन इनको बहुत ही कम लोग लिए हैं, तो हर्षल पटेल को आप लोग ग्रैंड लीग में जरूर लीजिएगा। बाकी सैम करन तो स्मॉल लीग के लिए रहेंगे क्योंकि captain vice captain important pick रहेंगे क्योंकि बैटिंग और बॉलिंग दोनों करेंगे। राहुल चहर भी ग्रैंड लीग के लिए और लाइम लिविंगस्टन को आप लोग ले भी सकते हैं, नहीं भी, क्योंकि ये दो मुकाबले में बॉलिंग नहीं कराए हैं लेकिन बैटिंग से अच्छे फॉर्म में लग रहे हैं। तो ये रहेगी दोस्तों यहाँ पर दोनों टीम्स की स्टैट्स। अब की प्लेयर्स की बात करें तो लखनऊ की तरफ से केएल राहुल, क्विंटन डिकॉक जो हमारे की प्लेयर रहेंगे, फिर मार्कस स्टोइनिस, नवीन उल हक और रवि बिश्नोई, और पंजाब की तरफ से Shikhar Dhawan, Jonny Bairstow, Sam Curran, Rabada और अर्शदीप सिंह खास करके। तो ये होगी दोस्तों यहाँ पर हमारी पूरी डिटेल एनालिसिस और की प्लेयर से बात कर लेते हैं डायरेक्ट यहाँ पर टीम कॉम्बिनेशन के ऊपर। तो दोस्तों यहाँ पर हम लोग बात करेंगे टीम कॉम्बिनेशन के ऊपर। तो उससे पहले मैं आप सभी लोगों को ये बोल दूँ कि अगर आपको हमारी एनालिसिस अच्छी लगी हो तो मैं आप लोग से ज़रा कुछ नहीं मांगता, बस दोस्तों वीडियो को लाइक कर दीजिए, मेरे लिए इतना ही काफ़ी है। और चैनल पर पहले ही बार आए तो सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा दोस्तों। विकेट कीपिंग सेक्शन से बात करें तो बहुत ही कन्फ्यूजन यहाँ पर हो रही होगी प्लेयर्स को सिलेक्ट करते समय, लेकिन आपको ज़्यादा दिमाग नहीं लगाना है। आपको जिन प्लेयर्स पर भरोसा है और जो प्लेयर भरोसेमंद है केवल उन्हीं को लेना है। जैसे दोस्तों केएल राहुल और क्विंटन डिकॉक को यहाँ से मैं लेकर चलूँगा क्योंकि दोस्तों भले ही पिछले मुकाबले में क्विंटन डिकॉक फ्लॉप चल रहे हों, लेकिन इनका अलग ही दोस्तों इतिहास है, अलग ही दोस्तों I T twenty world cup में भी बहुत ही अच्छे फॉर्म में थे, तो इनको तो दोस्तों मैं नहीं ड्रॉप करूंगा, तो इनको तो यहाँ पर मैं लेकर ही चलूँगा और आप लोग ग्रैंड लीग में इनको कैप्टन भी बना सकते हैं। तो यहाँ पर मैं दो विकेट कीपर के साथ चलूँगा दोस्तों। अब बात आ जाती है दोस्तों यहाँ पर निकोलस पूरन को लेना चाहिए या नहीं लेना चाहिए और जितेश शर्मा और प्रभ सिमरन सिंह की। तो दोस्तों यहाँ पर इस मुकाबले में निकोलस पूरन को मैं नहीं लूँगा क्योंकि मैंने आपसे साफ-साफ कहा है कि लखनऊ की टीम पिछले मुकाबले में इनके मिडल ऑर्डर पूरी तरीके से फ्लॉप रही थी, तो अगर इनके मिडल ऑर्डर के प्लेयर्स अच्छा परफॉर्मेंस करेंगे तो निकोलस पूरन को उतना मौका नहीं मिलेगा। तो इस जो टीम में मैं मिडल ऑर्डर के प्लेयर्स को लेकर चलूंगा, जैसे देवदत्त पडिक्कल हो गए, क्विंटन डिकॉक हो गए, तो इनको मैं अपनी टीम में रखूंगा और ये सोचकर कि ये अच्छा परफॉर्मेंस करेंगे और करना भी चाहिए क्योंकि ये लखनऊ का होम ग्राउंड है और अभी तक जितने भी आईपीएल के मैचेस हुए हैं सारे के सारे मैचेस होम ग्राउंड वाली टीम ही जीती है। तो इस मुकाबले में भी लखनऊ के जीतने का बहुत ही ज़्यादा चांसेस रहेगा। नीचे से बात करें तो जितेश शर्मा मेरे हिसाब से उतने इंपॉर्टेंट नहीं रहेंगे क्योंकि दोस्तों बैटिंग ऑर्डर बहुत ही ज़्यादा नीचे है और प्रभ सिमरन सिंह को यहाँ पर आप लोग ले सकते हैं टॉस के हिसाब से अगर पंजाब किंग्स की टीम टॉस हारती है तो। अब इसके बाद बात कर लेते हैं बैटिंग सेक्शन से, तो यहाँ पर सबसे पहले शिखर धवन को तो लेकर ही चलेंगे क्योंकि दोनों टीम्स के कप्तान अच्छे फॉर्म में है, केएल राहुल भी और शिखर धवन भी। उसके बाद नीचे से बात करें तो जॉनी बेयरस्टो मेरे हिसाब से ट्रम्प प्लेयर रहेंगे, इनको बहुत ही कम लोग लिए हुए हैं और इस मुकाबले में अच्छा खासा कर सकते हैं। और यहाँ पर दोस्तों मैं अपने हिसाब से देवदत्त पडिक्कल को लेकर चल रहा हूँ।
क्योंकि दोस्तों रिसेंट में इनका परफॉर्मेंस बहुत ही अच्छा रहा है। दो मुकाबले में दोस्तों अर्धशतक लगाए हैं और एक मुकाबले में तीस प्लस स्कोर किए हैं, तो मेरे हिसाब से इनका रिसेंट फॉर्म के आधार पर इनको मैं ले रहा हूँ। आपके पास ऑप्शन में भी मैं दोस्तों दे रहा हूँ, आप लोग चाहें तो देवदत्त पडिक्कल की जगह पर सिंपली यहाँ पर निकोलस पूरन को ले सकते हैं। मैं दोस्तों निकोलस पूरन को भी ले सकता हूँ, झूठ क्यों बोलूँगा, टॉस के हिसाब से वो दोस्तों आपको टेलीग्राम पर अपडेट की जाएगी, इसलिए मैं आप सभी को बोलता हूँ कि टेलीग्राम चैनल आप सभी को जोड़ना बहुत ज़्यादा जरूरी है। नीचे नीचे से बात करें तो दोस्तों काइल मेयर्स पिछले साल तक खेल रहे थे, लेकिन इन साल अभी तक इनको उतना मौका नहीं मिला है और अभी तक मुझे भी नहीं लग रहा कि खेलेंगे। नीचे से बात करें तो दीपक हुडा केवल ग्रैंड लीग के लिए, आयुष बदोनी भी दोस्तों ग्रैंड लीग के लिए और यहाँ पर शशांक सिंह भी दोस्तों केवल ग्रैंड लीग के लिए ही रहेंगे। अब इसके बाद दोस्तों ऑलराउंडर सेक्शन से बात करें तो यहाँ पर आपको तीन बेस्ट ऑलराउंडर दिखेंगे, सैम करन, मार्कस स्टोनिस और लैम लिविंगस्टन। और कुणाल पांड्या पर बहुत ही कम लोग फोकस कर रहे हैं, तो इस मुकाबले में ग्रैंड लीग के लिए कुणाल पांड्या इंपॉर्टेंट रहेंगे, क्योंकि दोस्तों इस ग्राउंड पर स्पिनर्स को मदद मिलती है और ये लखनऊ का होम ग्राउंड रहेगा, तो कुणाल पांड्या इस मुकाबले में कुछ अलग जरूर करेंगे। तो आप लोग नोट करके रखिएगा कि कुणाल पांड्या इस मुकाबले में इंपॉर्टेंट रहेंगे। ऑलराउंडर सेक्शन से, बैटिंग सेक्शन से दोस्तों यहाँ पर जो हमारे प्लेयर इंपॉर्टेंट रहेंगे वो दोस्तों जॉनी बेयरस्टो और देवदत्त पडिक्कल और विकेट कीपिंग सेक्शन से क्विंटन डिकॉक। तो यहाँ पर मैंने चार बैट प्लेयर्स के नाम बताए, वो चारों प्लेयर्स आप लोग यहाँ पर दिमाग में फिट करके रखिएगा, ग्रैंड लीग की टीम बनाने में आपकी हेल्प करेगी। तो यहाँ पर मैं सैम करन को लेकर चलूँगा और दोस्तों उसके बाद यहाँ पर दोस्तों मैं लेकर चलूँगा मार्कस स्टोनिस को और दोस्तों यहाँ पर लैम लिविंगस्टन को। तो तीनों मैं यहाँ पर बेस्ट ऑलराउंडर को लिया हूँ अपनी टीम में। और बात आ जाती है दोस्तों अब बॉलिंग सेक्शन से, तो बॉलिंग सेक्शन में यहाँ पर बहुत ही सारे लोग क्या कर रहे हैं कि अर्शदीप सिंह को ड्रॉप कर रहे हैं, क्योंकि दोस्तों पिछले मुकाबले में इनको इंपैक्ट प्लेयर के तौर पर खिलाया गया था और इनको उतना मौका भी नहीं मिला और इनको विकेट भी नहीं दी मिली थी दोस्तों। लेकिन ये ओवरऑल स्ट्राइक बॉलर है पंजाब की तरफ से, तो यहाँ पर मैं अर्शदीप सिंह को ले लूँगा टॉस के हिसाब से। फिलहाल मैं यहाँ पर रबाडा को लूँगा, उसके बाद दोस्तों नीचे से रवि बिश्नोई को और नवीन उल हक को। मैं पंजाब के बॉलर्स पर उतना फोकस नहीं कर रहा हूँ, अगर पंजाब की टीम टॉस जीतेगी तो मैं यहाँ पर रबाडा की जगह पर अर्शदीप सिंह को ले सकता हूँ। लेकिन फिलहाल दोस्तों अर्शदीप सिंह की खासियत ये है कि ये पावर प्ले में बॉलिंग कराएंगे। लेकिन दोस्तों लखनऊ की तरफ से मैंने दोनों टॉप ऑर्डर के ओपनर्स को लिया है, इसलिए मैं अर्शदीप सिंह को नहीं ले रहा हूं। अगर आप लोग यहां पर क्विंटन डिकॉक की जगह पर दोस्तों निकोलस पूरन को लेते हैं तो, या फिर दोस्तों यहां पर आप लोग देवदत्त पडिक्कल की जगह पर लेते हैं निकोलस पूरन को, तब आप लोग यहाँ पर ले सकते हैं अर्शदीप सिंह को। मेरे हिसाब से ये दोस्तों टीम बेस्ट रहेगी। यहाँ पर मैंने रवि बिश्नोई और नवीन उल हक को लिया हूँ और यहाँ पर मैं थोड़ा सा बॉलर्स में देखा जाए तो दो बॉलर मैंने लिया है लखनऊ की तरफ से, क्योंकि ये लखनऊ की टीम रहने वाली है, लखनऊ के होम ग्राउंड पर मैं मुकाबला होने वाला है। और वहीं बात करें हर्षल पटेल ग्रैंड लीग के लिए इंपॉर्टेंट रहेंगे बॉलिंग सेक्शन से। और नीचे से बात करें तो हरप्रीत बरार जो कि लगातार मुकाबले में विकेट ले रहे हैं, लेकिन इनका उतना बड़ा नाम नहीं है तो इनको उतना अच्छा परफॉर्मेंस तो दे रहे हैं, लेकिन नाम बड़ा नहीं है, इसलिए इनको बहुत ही कम लोग लिए हैं। और आप लोग यहाँ पर देखकर चौक हो, हो जाएंगे कि यश ठाकुर दोस्तों रिसेंट में तीन विकेट, दो विकेट, चार विकेट लेकर आ रहे हैं रणजी ट्रॉफी में, लेकिन इनका परफॉर्मेंस पिछले मुकाबले में उतना अच्छा नहीं था, उसी के बेसिस पर मात्र इनको एक परसेंट लोग लिए हैं। तो इस मुकाबले में यश ठाकुर भी इंपॉर्टेंट हो सकते हैं आप सभी लोगों के लिए।
तो फिलहाल के लिए दोस्तों ये मेरी टीम कॉम्बिनेशन रहेगी। इसके बाद अभी हम लोग ग्रैंड लीग की भी टीम देखेंगे। तो यहाँ पर दोस्तों जो हमारे कैप्टन रहने वाले हैं इस टीम में सैम करन रहेंगे, भले ही दोस्तों पंजाब की तरफ से हैं लेकिन बैटिंग और बॉलिंग दोनों करेंगे, इसलिए मैंने इनको बनाया है। और वाइस कैप्टन मैं के राहुल को बना रहा हूँ। टॉस के हिसाब से कैप्टन वाइस कैप्टन मैं यहाँ पर दोस्तों रोटेट कर सकता हूँ। तो आप सभी लोग टेलीग्राम पर जुड़ जाइएगा, क्योंकि फिलहाल मुझे पता नहीं है कौन सी टीम टॉस जीतेगी। तो टेलीग्राम पर आप सभी को फाइनल टीम मिलेगी टॉस के बाद। अब दोस्तों बात कर लेते हैं इस टीम की प्रीव्यू, फिर उसके बाद ग्रैंड लीग की भी टीम के ऊपर। दोस्तों ये रहने वाली यहाँ पर हमारी टीम की प्रीव्यू, जो कि मैंने दो विकेट कीपर को लिया है, दोनों हमारे विकेट कीपर लखनऊ की तरफ से रहेंगे। और लखनऊ की तरफ से देखा जाए तो दोस्तों मैंने दोनों ओपनर्स पर लिया है, और एक मैंने यहाँ पर लिया है फर्स्ट डाउन जो बैटिंग करने आएंगे डेविड पडिक्कल को, और यहाँ पर मैं मिडल ऑर्डर से मार्कस स्टोनिस को ले रहा हूँ। तो ऑलराउंडर, बैट्समैन और विकेट कीपर मिलाकर हमने चार टॉप ऑर्डर के प्लेयर्स को लिया लखनऊ की तरफ से। आपके पास ऑप्शन है या तो क्विंटन डिकॉक की जगह पर यहाँ पर आप लोग ले सकते हैं निकलस पूरन को, या फिर देवदत्त पडिक्कल की जगह पर निकलस पूरन को ले सकते हैं। लेकिन कुछ ना कुछ यूनिक तो करना ही पड़ेगा, इसलिए मैं दोस्तों मैं यहाँ पर कुछ यूनिक कर रहा हूँ टीम बनाकर। फिर मैंने दोस्तों यहाँ पर पंजाब की तरफ से दोनों ओपनर्स को लिया है, शिखर धवन और जॉनी बेयरस्टो को। आपके पास ऑप्शन है जॉनी बेयरस्टो की जगह पर आप लोग जितेश शर्मा को ले सकते हैं। मैं आपको ये नहीं बोल रहा हूँ कि आपको टीम बिल्कुल कॉपी करनी है, आपके पास ऑप्शन भी मैं दे रहा हूँ कि कैसे आप लोग सेफ टीम बना सकते हैं। यहाँ पर कुछ मैं यूनिक किया हूँ। उसके बाद ऑलराउंडर्स में कैप्टन किया हूँ सैम करन को, मार्कस स्टोनिस, लियाम लिविंगस्टोन को मैंने लिया है। बाकी बॉलिंग में मैंने तीनों सेफ बॉलर को लिया, कागिसो रबाडा, रवि बिश्नोई और नवीन उल हक को। ये होगी दोस्तों यहाँ पर हमारी स्मॉल लीग की टीम। अब बात कर लेते हैं दोस्तों इसके बाद दूसरी टीम के ऊपर, जो कि हमारी ग्रैंड लीग की टीम रहेगी। और यहाँ पर जो कि मैं कैप्टन किया हूँ दोस्तों क्विंटन डिकॉक को और वाइस कैप्टन शिखर धवन को। वाइस कैप्टन दोस्तों यहाँ पर मैं कर सकता था दोस्तों यहाँ पर जो इनके साथ ओपनिंग करते हैं जॉनी बेयरस्टो को, लेकिन फिलहाल मैं यहाँ पर वाइस कैप्टन शिखर धवन को किया हूँ। बैटिंग में मैंने तीनों वही बैट्समैन को लिया है दोस्तों लखनऊ की तरफ से, क्योंकि ये लखनऊ का होम ग्राउंड है, उसी आधार पर दोस्तों मैं टीम बना रहा हूँ। बाकी दोस्तों मैं यहाँ पर देखा जाए तो दोस्तों ऑलराउंडर में मैंने तीनों वही ऑलराउंडर रखा है। बाकी बॉलिंग में दोस्तों मैंने यहाँ पर हरप्रीत बरार, नवीन उल हक, रवि बिश्नोई और कागिसो रबाडा को लिया है। तो ये दोस्तों रहेगी मेरी यहाँ पर दूसरी टीम, जो कि दोस्तों ग्रैंड लीग की टीम है। और फिलहाल दोस्तों ये स्पेशल ग्रैंड लीग की टीम नहीं रहने वाली है। स्पेशल आपको अलग सी वीडियो मैं देता हूं दोस्तों, मैच से 10-12 घंटे पहले अपलोड करता हूं, तो नोटिफिकेशन बेल को ऑन जरूर कर लीजिएगा ताकि उसकी भी नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले पहुंचे। धन्यवाद दोस्तों आप सभी का वीडियो देख।